Hello kids, how are you? Good. Kids, today first we will do our conversation questions and then we will do our written work and bita, our this month theme is season. So, our conversation questions are also related to this theme. Question number 1 In which season do we use fan, AC and cooler? bita, ऐसा कुन सा season होता है? जिसमें हम fan, AC and cooler का use करते हैं? Answer, we use them in summer season. और ये देखे, bita, summer season summer season में क्या होता है? सूरज बहुत तेज़ चमकता है, बहुत गर्मी देता है और उससे क्या होता है? हमें बहुत पसीने आते हैं, गर्मी लगती है. इससे बचने के लिए क्या करते हैं हम लोग? आपको पता है गर्मी से बचने के लिए क्या करते है fan, AC और cooler का यूज करते है बेटा question number two In which season do we use heater? ऐसा कौन सा season होता है जिसमें हम heater का यूज करते है answer we use heater in winter season और ये देखे बेटा ये कौन सा season है? winter season यानि सर्दी का मुसम और सर्दी के मुसम में क्या होता है बहुत ठंड होती है और ठंड से बचने के लिए हम लोग क्या करते हैं गरम कपड़े पहनते हैं उनी कपड़े पहनते हैं और फिर भी अगर बहुत ज़्यादा ठंड होती है तो हम किसका यूज़ करते हैं हीटर का यूज़ करते हैं तो चलिए बिटा, अब हम अपना written work start करते हैं. Let's start today's work. First of all, we will mention today's date in left-hand side and today's date is 23rd of October 2020. Means 2323.1010.2020 and just opposite side is right-hand side and here we will mention Likhit Kare. In second line, we will mention today's heading and today's heading is Vilom Shab. और पिटा, आज भी हम Vilom Shabd को ही दुबारा से revise करेंगे. Number one अमीर, अमीर अमीर, अमीर और पिटा, अमीर का Vilom Shabd क्या होगा? गरीब गरीब, गरीब और रा में कौन सी मत्रा आ रही है? इ की मत्रा आ रही है और इसे हम कैसे बोल रहे हैं? लंबा खीच के बोल रहे हैं अमीर, गरीब गरीब, अमीर Number two अब मुझे बताईए, सुभा का Vilom Shabd क्या होगा? येस, येस, सुभा, शाम शाम, शाम सुभा, शाम शाम, सुभा Number three कठिन और बेटा, कठिन का Vilom Shabd सरल सरल जिसे कोई कोश्चन होता है, कठिन होता है कोई कोश्चन कठिन हता है, एकजाम में तो हम बोते हैं ये कोश्चन तो बहुत मुश्किल है, बहुत कठिन है तो कठिन का Vilom Shabd सरल सरल कठिन Number four सुख अब मुझे बताइए, सुख का Vilom Shabd क्या होगा दुख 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 सुख दुख दुख सुख Number five सुखा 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 का Vilom Shabd Yes, गीला गीला सुखा गीला गीला सुखा बताइए, बताइए, दर्ती धर्ती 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 का Vilom Shabd बताइए, क्या बोलते हैं, धर्ती आस्मान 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 धर्ती आस्मान Number seven कम कम और बिटा, कम का Vilom Shabd अधिक आपने सुना होगा, कई बच्चे आपस में बाते करते हैं या फ्रेंड्स आपस में बाते करते हैं तो देखो, मेरे पास तो कम टॉफीज हैं उसके पास ज्यादा टॉफीज हैं या अधिक टॉफीज हैं बोलते हैं ना तो कम का Vilom Shabd क्या है? अधिक अधिक, कम कम, अधिक नमबर एक धूप, धूप अब मुझे बताईए धूप का Vilom Shabd क्या होगा? पता है आपको धूप का Vilom Shabd? येस, चाया चाया, चाया धूप, चाया चाया, धूप बेटर नमबर नाइन ख, श, खुश और खुश का Vilom Shabd? उदास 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 खुश, उदास उदास, खुश नमबर टैन सच, सच सच का Vilom Shabd? कहते हैं ना वो देखिए वो कितना सच बोलता है वो तो बहुत सच बोलता है और कहिएं को कहते हैं ना कि वो कैसे बोलता है? बताइए, सच का Vilom Shabd क्या होता है? जूट जूट, जूट जूट, जूट कहते हैं ना वो देखिए उसने तो सच बोला लेकिन उसने क्या बोला? जूट बोला सच, जूट जूट, सच नमबर 11 लिया, लिया अब लिया का विलोम शब दिया लिया, दिया लिया, दिया लिया, लिया kids, work should be neat and clean and formation should be correct and second thing better, speak and write जो भी आप लिखने हैं उसे कैसे लिखेंगे? बोल-बोल कर लिखेंगे इससे क्या होगा हमें मातरा की भी प्रैक्टिस होगी लिया, लिक ये लिखेंगे, लिया